हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग चित्रकला के पेपर को सॉल्व करेंगे। आइए देखते हैं चित्रकला कक्षा दस पूर्णांक सत्तर, समय तीन घंटा पंद्रह मिनट। सामान्य निर्देश में देख लीजिए क्या आता है इसमें। प्रश्न पत्र क, ख तथा ग तीन खंडों में विभक्त है। तीनों खंडों को करना अनिवार्य है। खंड क, इस खंड में आलेखन अथवा प्राविधिक कला के प्राविधिक कला के प्रत्येक के बीस बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, जिसमें से किसी एक बीस बहुविकल्पीय प्रश्नों के उत्तर देने हैं। आपके द्वारा आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला में से जिस भाग का चयन किया गया हो उसे ओ एम आर सीट पर अवश्य अंकित करें। इसमें जो है कि ओ एम आर सीट पर आप लोग को जो है कि आलेखन अथवा प्राविधिक कला का जो विकल्प दिया रहेगा उसे ओ एम आर सीट पर जो है कि काले या नीले पेन से उसे काला करना होगा। तो आइए हम लोग पहले देखते हैं आलेखन कला। आलेखन कला के कुछ प्रश्न हैं जो महत्वपूर्ण है। आइए आप लोग पहले प्रश्न से शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, मुख्य रंग कितने होते हैं? मुख्य रंग कितने होते हैं? ए विकल्प में दिया तीन, बी में दो, सी में पाँच, डी में सात। ये जो है कि विकल्प दिया है। तो इस तर, इस प्रश्न का सही उत्तर ए जो है कि सही है। मुख्य रंग कितने होते हैं? तीन। अगला प्रश्न है, दूसरा प्रश्न है, इनमें शीतल ब्रैकेट में ठंडा रंग कौन सा है? ए हरा, बी लाल, सी नारंगी, डी पीला। आँखों को ठंडा देने वाला कौन सा रंग है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए हरा होता है, जो आँखों को शीतलता देता है, ठंडा देता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा गर्म रंग है? इसके पहले ठंडा और यहाँ पर गर्म। ए लाल, बी नीला, सी हरा और डी धानी। तो गर्म रंग कौन सा है? इनमें विकल्प ए लाल गर्म रंग है। विकल्प ए लाल गर्म रंग है। ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? ए आठ, बी सात, सी छः, डी पाँच। इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए आठ होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से द्वितीयक रंग कौन सा है? द्वितीयक रंग कौन सा है? ए नारंगी, बी लाल, सी पीला, डी नीला। द्वितीयक रंग कौन सा है? तो ए नारंगी रंग जो है कि द्वितीयक रंग है। अगला है, तटस्थ रंग कौन से हैं? तटस्थ रंग कौन से हैं?
ए सफ़ेद काला, बी नारंगी पीला, सी नीला लाल, डी हरा पीला। इसमें जो है कि तटस्थ रंग पूछ रहा है। तटस्थ रंग कौन से है? ए सफ़ेद काला, बी नारंगी पीला, सी लाल नीला, डी हरा पीला। तो इसका सही उत्तर है सफ़ेद काला। तटस्थ रंग कौन से हैं? सफ़ेद काला। अगला प्रश्न कह रहा है, पूछ रहा, पूछा है, प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से है? प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं? ए विकल्प कह रहा है हरा, आसमानी, पीला। बी कह रहा है लाल, पी, नीला, पीला। सी काला, सफ़ेद, भूरा। डी नारंगी, धानी, आसमानी। तो प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से हैं? लाल, नीला, पीला। लाल, नीला, पीला विकल्प बी सही है। लाल, पीला, नीला। ये जो है कि इस प्रश्न को देख लीजिए, विकल्प अब आ गए हैं, पहले जो है कि विकल्प कुछ छूट गया था। तो इसका जो है कि प्रश्न का उत्तर है लाल, नीला, पीला। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है? कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है? ए जल रंग या वाटर कलर, बी तैल रंग, सी एक्रेलिक रंग और डी पेस्टल रंग। इसमें से पारदर्शी कौन सा होगा? तो पारदर्शी रंग होगा, इसका विकल्प बी तैल रंग होगा, तैल रंग होगा। अगला प्रश्न है, सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा हो है? सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा है? ए काला, बी नीला, सी आसमानी, डी नारंगी। डी नारंगी दिया है, तो इसका सही उत्तर विकल्प ए काला होता है। सफ़ेद का विरोधी रंग क्या होगा? काला। अगला प्रश्न है, लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? ए बैंगनी, बी आसमानी, सी नारंगी, डी भूरा। तो लाल में नीला रंग मिलाएंगे तो बैंगनी रंग बनेगा। विकल्प ए सही है, विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? ए नारंगी, बी धानी, सी बैंगनी, डी आसमानी। इस प्रश्न का सही उत्तर है पीले में लाल मिलाएंगे तो नारंगी। विकल्प ए सही है, विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, द्वितीयक रंग कितने होते हैं? द्वितीयक रंग कितने होते हैं? A six, B two, C ten, D three. तो द्वितीयक रंग कितने होते हैं? डी थ्री, विकल्प डी तीन होते हैं। अगला प्रश्न है, पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है? पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा है? ए नीला, बी सफ़ेद, सी हरा, डी धानी। इस प्रश्न का सही उत्तर विरोधी रंग, पीले रंग का विरोधी रंग क्या हो जाएगा? नीला, विकल्प ए। इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? सभी लोग इंद्रधनुष देखे होंगे। जब बारिश का मौसम के समय ये इंद्रधनुष आसमान में दिखाई देते हैं। ए सात रंग, बी आठ, सी नौ, डी दस। तो इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, विकल्प ए सात रंग होते हैं। कला शब्द किस भाषा का है? कला शब्द किस भाषा का है? A Sanskrit, B Hindi, C Farsi, D Pali. कला शब्द किस भाषा का है? तो इसका उत्तर ए संस्कृत भाषा का कला शब्द, कला शब्द संस्कृत भाषा का है। कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? अधिक काली यानी ब्लैक, जिसमें ज़्यादा हो वह अधिक काली होती है। तो जिस पेंसिल में बी का नंबर ज़्यादा होगा वो ज़्यादा क्या होगी? काली होगी, अधिक काली होगी। अब जिसमें देखना है कि बी सबसे अधिक किसमें है, तो ए में टू बी है, एच बी में एक बी है और टू एच इसमें है और डी में एच है। तो बी जिसमें सबसे अधिक किसमें है, तो विकल्प ए टू बी होगा। अधिक काले रंग वाली पेंसिल क्या होगी? To be. अगला प्रश्न है, कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? हल्की, अब यहाँ वहाँ पर गहरी पूछा था और यहाँ पर हल्की पूछ रहा है। तो जिसमें जो है कि एच की मात्रा सबसे अधिक होगी वो उतनी ही हल्की पेंसिल होगी। A two H, B H B, C two B और डी फोर बी। तो इसमें जो है कि एच की मात्रा अधिक जिसमें होगा वही जो है कि सबसे हल्की पेंसिल होगी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए टू एच होगा। फूल और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए? किस नंबर का ब्रश का उपयोग करना चाहिए? ए दो नंबर, बी चार नंबर, सी छः नंबर, डी सात नंबर। इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए दो नंबर का ब्रश का प्रयोग करना चाहिए। अगला प्रश्न है, बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? ए चार प्रकार के, बी दो प्रकार के, सी तीन प्रकार के, डी छह प्रकार के। तो बनावट के दृष्टि से आलेखन चार प्रकार के होते हैं, विकल्प ए सही है, चार प्रकार के। अगला, छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? तो विकल्प देखिए क्या दिया है, केंद्रीय आलेखन, कोने का आलेखन और सी किनारे का आलेखन और डी इनमें से कोई नहीं।
छत के केंद्र का अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होगा? तो केंद्रीय आलेखन, विकल्प ए केंद्रीय आलेखन होगा। इस प्रश्न का सही उत्तर केंद्रीय आलेखन होगा। तो इस तरह से आलेखन के 20 प्रश्न जो आते हैं और जो मॉडल पेपर है उसके आधार पर ये 20 प्रश्न आप लोग का ये आलेखन का हो गया। अब देखते हैं अगले पार्ट में प्राविधिक कला के प्रश्नों को। तो आइए शुरू करते हैं प्राविधिक कला के। प्राविधिक कला, प्राविधिक कला का पहला प्रश्न है, समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? ए दिया है साठ डिग्री, बी पैंतालीस डिग्री, सी तीस डिग्री, डी नब्बे डिग्री। तो समबाहु त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं बराबर होगी तो तीनों कोण जो है कि इसमें बराबर होंगे, यानी विकल्प ए साठ डिग्री। अगला है प्रश्न, संपूर्ण कोण होता है, संपूर्ण कोण होता है ए तीन सौ साठ डिग्री, बी एक सौ बीस, सी एक सौ अस्सी डिग्री, डी साठ डिग्री। संपूर्ण कोण यानी जब एक सर्किल बनेगा तो ये क्या हो जाएगा, ये संपूर्ण कोण बन गया, तो यानी एक पूरा जो है कि राउंड घूम गया तो ये कितने का होगा, 360 डिग्री, विकल्प ए 360 डिग्री। समकोण कितने अंश का होता है? समकोण कितने अंश का होता है? ए नब्बे डिग्री, बी पैंतालीस डिग्री, सी साठ डिग्री, डी एक सौ बीस डिग्री। समकोण कितने अंश का होता है? तो विकल्प ए नब्बे डिग्री का होता है। अगला प्रश्न है, वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? वर्ग का प्रत्येक कोण, वर्ग आप लोग जानते हैं कि वर्ग ये जो है कि ये ऐसे वर्ग बनता है जिसकी चारों भुजाएँ क्या होती है, बराबर होती है, चारों भुजाएँ बराबर होती है। तो ये प्रत्येक कोण कितने का बन रहा है? तो ये नब्बे डिग्री का बन रहा है। तो इसका विकल्प ए सही है, नब्बे डिग्री। वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है? नब्बे डिग्री। एक वर्ग के आंतरिक कोणों का योग, यानी यही जो ऊपर दिया गया इसके चारों कोणों का योग कितना होगा? ए तीन सौ साठ डिग्री, बी एक सौ अस्सी, सी दो सौ बीस और डी एक सौ बीस डिग्री। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए तीन सौ साठ डिग्री। अगला प्रश्न है, पेंसिल से पेंसिल कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होगी? अधिक काली रेखा कौन सी होगी? जिसमें बी की मात्रा अधिक होगी। A two B, B two H, C four H, D H. इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए सही है, टू बी, टू बी। अगला प्रश्न है, वर्ग के चारों भुजाओं की माप क्या होती है? वर्ग के चारों भुजाओं की माप क्या होती है? ए चारों भुजा बराबर, बी बड़ी छोटी, सी आमने सामने बराबर, डी इनमें से कोई नहीं।
तो इस प्रश्न का सही उत्तर है कि वर्ग क्या होती है? वर्ग वह आकृति जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होती है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए है, यानी वर्ग क्या होता है? जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होती है। ये वर्ग है जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होती है। अगला प्रश्न है, मापनी से पहले बड़े मुख्य भाग लिखा जाता है। मापनी से पहले बड़े मुख्य भाग लिखा जाता है A zero, B one, C six, D इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है, जब स्केल से आप कोई भी चीज़ माप माप करते हैं तो उसमें सबसे पहले जीरो लिखा होता है, तो विकल्प ए सही है, शून्य। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो ये सबको पता होगा, ये बहुत ही आसान प्रश्न है। ए सौ सेंटीमीटर, बी एक हज़ार सेंटीमीटर, सी दस सेंटीमीटर, डी दस हज़ार सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ए विकल्प सौ सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है, वृत्त का आकार कैसा होता है? वृत्त का आकार कैसा होता है? गोला टाइप का होता है। ए गोला है, बी त्रिभुज है, सी वर्ग है, डी इनमें से कोई नहीं। तो वृत्त का आकार कैसा होता है? तो वृत्त का आकार विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा आकार आयताकार है? आयताकार आकार पूछा है। ए ये तो वर्ग है, बी ये वृत्त है, सी ये आयताकार है और डी त्रिभुज है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा आकार त्रिभुजाकार है? त्रिभुज की आकार क्या होता है? त्रिभुज आकार, यानी जिसमें तीन भुजाएँ होती है। तो एक दो तीन और इसमें चार भुजाएँ हैं और इसमें जो है कि एक भुजा पूरी चारों तरफ से घेरी हुई है और डी इनमें से कोई नहीं। तो त्रिभुजाकार आकृति विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, रेखा किसे कहते हैं? रेखा किसे कहते हैं? देखिए, कह रहा है दो बिंदुओं के बीच की दूरी, बी सीधी रेखा, सी तीन बिंदुओं के बीच की दूरी, डी इनमें से कोई नहीं। तो रेखा कैसे खींची जाती? कोई भी दो बिंदु ले लिया जाएगा, उनको मिला दिया जाएगा तो वो रेखा बन जाती है। तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहा जाता है। विकल्प ए सही है। रेखा दो बिंदुओं के बीच की दूरी को रेखा कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिक कोण है? अधिक कोण पूछ रहा है। तो कोण जो है कि दृष्टि से तीन प्रकार के होते हैं। तो ये नब्बे डिग्री से बड़ा लेकिन एक सौ अस्सी डिग्री से छोटा, बी साठ डिग्री से बड़ा लेकिन 120 डिग्री से कम 120 डिग्री से कम। सी 360 डिग्री से छोटा लेकिन 180 डिग्री से अधिक। डी उपर्युक्त सभी। तो इस प्रश्न में देखिए अधिक कोण 90 डिग्री से बड़ा होता है और 180 डिग्री से छोटा या कम होता है। तो विकल्प ए सही है, यानी अधिक कोण 90 डिग्री से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा होता है। समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं? ए कह रहा है इसके तीनों भुजाएँ, तीनों भुजाओं के अंतःकोण बराबर होते हैं। बी कह रहा है उसके तीनों भुजाएँ छोटी बड़ी होती है। सी कह रहा है आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती है। डी इनमें से कोई नहीं। तो समबाहु, सम मतलब बराबर, बाहु मतलब जिन त्रिभुज की तीनों जो है कि भुजाएँ या तीनों जो है कि भाग या भुजा बराबर हो उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं। इसके तीनों भुजाओं के अंतः कोण बराबर होते हैं और कोण भी बराबर होंगे, तो विकल्प ए सही है। विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है 180 डिग्री के कोण को क्या कहते हैं? 180 डिग्री के कोण को क्या कहते हैं? ए सरल कोण या ऋजु कोण, बी अधिक कोण, सी समकोण, डी इनमें से कोई नहीं। 180 डिग्री का कोण यानी एक ये सीधी रेखा खींच दिया जाएगा तो ये सरल कोण या ऋजु कोण कहा जाएगा, इसका मान 180 डिग्री होता है, तो विकल्प ए सही है, सरल कोण या ऋजु कोण कहते हैं। अगला प्रश्न है वर्ग किसे कहते हैं? वर्ग जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होती है, बी जिसकी तीन भुजाएँ बराबर होती है, बी कह रहा है जिसकी तीन भुजाएँ बराबर होती है, सी जिसकी दो भुजाएँ बराबर होती है, डी जो गोल हो। तो वर्ग क्या होता है? तो वर्ग की सभी भुजाएँ बराबर होती है, वर्ग की चारों भुजाएँ बराबर होती है, तो विकल्प ए सही है कि जिसकी चारों भुजाएँ बराबर होती है उसे वर्ग कहते हैं, विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? एक डेसीमीटर में 10 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर, डी 30 सेंटीमीटर। तो सेंटी के बाद सेंटीमीटर के बाद अगला जो है कि डेसीमीटर आता है, सेंटीमीटर से बड़ा होता है, तो एक डेसीमीटर में 10 सेंटीमीटर, विकल्प ए सही है, 10 सेंटीमीटर। अगला प्रश्न है एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? एक मीटर में कितने डेसीमीटर होते हैं? तो इसमें भी कितना हो जाएगा? 10 डेसीमीटर और 40 डेसीमीटर, 20 डेसीमीटर और डी 50 डेसीमीटर। तो एक जो है कि मीटर में दस डेसीमीटर होगा। दस डेसीमीटर विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, कौन सी पेंसिल से बनी रेखा हल्की होती है? हल्की होती है कौन सी? जिसमें हाइड्रोजन की यानी एच की मात्रा ज़्यादा हो, वह जो है कि हल्की पेंसिल बनी होती है। One H, two H, H B कोई नहीं। जिसमें विकल्प बी जिसमें टू एच है, ये सबसे जो है कि हल्की पेंसिल होगी। तो इस तरह से आप स्टूडेंट ये आपको बीस प्राविधिक और बीस आलेखन के प्रश्न आप लोग को हल कराया गया, जो परीक्षा में काफ़ी आने की संभावना अधिक है, परीक्षा में आने की संभावना बहुत ही अधिक है। इन प्रश्नों को बार बार रिवीजन कीजिए, तैयार कीजिए, ये प्रश्न आप लोग को परीक्षा में अच्छे अंक दिलाएंगे। तो आइए इन प्रश्नों को आप लोग रिवीजन कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्त साथियों को शेयर कीजिए। धन्यवाद।